Hello friends, welcome to my YouTube channel fundamental investor. इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम यहां पे Tata motors के जो रिजल्ट्स आए क्वार्टर फर्स्ट के उसके बारे में बात करने वाले हैं। सभी को ये स्टॉक बहुत ज़्यादा पसंद था जब ये स्टॉक लगभग जब राकेश झुनझुनवाला ने इसमें एंट्री बनाया और वो अच्छा खासा रैली कर गया, उसके बाद लोगों को पसंद नहीं आने लग गया क्योंकि राकेश झुनझुनवाला ने वापस अपना स्टेक ट्रिम किया, मतलब वहाँ पे कम किया। दोस्तों एक चीज़ तो यहाँ पे पता चलती है कि जब भी स्टॉक में रैली होनी होती है वो जो रैली होती है वो बड़े इन्वेस्टर्स को पहले पता चल जाती है क्या, और जब लॉस आया है मतलब ये अभी लगभग अभी आया है, अभी रिजल्ट अभी आया कल के दिन में, उसके पहले राकेश झुनझुनवाला ने अपना स्टेक ट्रिम किया। सो इट्स ओके टू बी भाई, बड़ा प्लेयर होने के बाद फ़ायदा तो बनेगा ही बनेगा। अगर बात करते हैं यहाँ पे कंपनी को कितना लॉस हुआ, पिछले साल कितना था और अभी इसमें हमें इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए क्या, क्योंकि लगभग 291 रुपीज़ के शेयर की प्राइस चल रही है इसकी। और कुछ फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे यहाँ पे, कुछ जो आपको जाननी चाहिए Tata motors के बारे में कि वो कितने बड़े ग्लोबल प्रेजेंस रखते हैं और कितना यहाँ पे इनका मार्केट शेयर पड़ता है या फिर और भी चीज़ें, वो भी मैं आपको इसमें बताऊंगा। बहुत अच्छा वीडियो होने वाला है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे मैं बहुत शेयर्स में प्रोवाइड करते रहता हूँ। लाइक ये मल्टी बैगर शेयर्स अगर आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार प्लीज़ यार चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे लगभग अगर हम tata का ग्लोबल प्रेजेंस भी देखते हैं तो today the Tata motor group in present in over 125 countries with world wide network comprising over 8400 touch points. Tata motor has R and D centre in UK, Italy, India and South Korea. इतनी जगह पे आर एन डी कोई आसान बात नहीं होती। अभी बात करते हैं कंपनी के लॉस की। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं चार हजार चार सौ पचास करोड़ बानवे लाख का लॉस है, पकड़ लीजिए चार हजार चार सौ इक्यावन करोड़ पकड़ सकते हैं। चार हजार चार सौ इक्यावन करोड़ का अगर लॉस हुआ है, सो ये क्यों हुआ? कंपनी के अपने जो सेल्स है वो लगभग पैंसठ हजार पाँच सौ पैंतीस करोड़ के थे, जो कि पिछले साल से बहुत ज़्यादा स्लिप हो गए, लगभग बाईस करोड़ स्लिप हो गए जो रेवेन्यूज थे इनके, वो जो सेल्स से रेवेन्यूज आते वो। उसके बाद अगर इनके पूरे टोटल इनकम के बारे में बात करेंगे, जो कि बाहर का इनकम होता है, इनके अदर रेवेन्यूज है वो भी कोई बहुत ज़्यादा आए नहीं, आठ सौ इकहत्तर करोड़ ही आए। उसके बाद टोटल रेवेन्यू इनके हो जाते हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा टोटल रेवेन्यू लगभग छाछठ हजार नौ सौ अठासी करोड़ के आसपास के हो गए थे, जो कि पिछले साल से बहुत कम है, लगभग तेरह हजार करोड़ का, तेईस हजार करोड़ का, तेईस हजार करोड़ का यहाँ पे डिफरेंस बनाता है। अभी यहाँ पे बात करते हैं कंपनी की कितने ऐसे गलत एक्सपेंसेस हो गए जिनकी वजह से इनके जो इतने अच्छे रेवेन्यूज थे जो कि पैंसठ हजार छाछठ हजार करोड़ के, वो लगभग माइनस में चार हजार करोड़ के चले गए। ये भी यहाँ पे देखने लायक है। अब ये जो मटेरियल कॉस्ट है वो होती रहती है, पिछले साल से देखिए रेवेन्यूज कम हो गए तो यहाँ पे इनके मटेरियल कॉस्ट भी कम हो गई, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट एक चीज़ यहाँ पे जो मुझे लगता है कि कवर कर लेनी चाहिए थी, वो इन्होंने इतनी अच्छी तरीके से नहीं की। I know I am not perfect in this, मैं कोई बहुत बड़ी कंपनी नहीं संभाल सकता हूँ, बट यार मुझे दिख रहा है वो मैं क्लियरली कह सकता हूँ। जो इनके अदर एक्सपेंसेस है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अदर एक्सपेंसेस जो कि पिछले साल 12,601 करोड़ के थे, वो इस साल भी बारह हज़ार तिरानवे करोड़, तिरानवे करोड़ के। अभी पिछले साल रेवेन्यू इनके 87,000 करोड़ के थे, इस साल 65 करोड़ के। जब 22,000 करोड़ के रेवेन्यूज आपके कम हुए हैं तो आपको अदर एक्सपेंसेस भी कम करने चाहिए, फिर कंट्रोल में करने चाहिए थे, जैसे कि येस बैंक ने किए। उन्होंने लगभग 200 करोड़ के अपने रेवेन्यूज, जो रेवेन्यूज बोल रहा हूँ दोस्तों, अदर एक्सपेंसेस कंट्रोल किए। येस बैंक ने 200 करोड़ के अदर एक्सपेंसेस कम किए, सो उनके इसीलिए उनके प्रॉफिट हुआ। पिछले साल से लॉस में थे, इस साल अचानक 200 करोड़ के प्रॉफिट में आ गई Yes Bank. So here is a difference between companies management. मुझे लगता है कि और थोड़े से इनको प्रयास करने चाहिए थे अदर एक्सपेंसेस रिड्यूस करने को, बट अदर एक्सपेंसेस कुछ रिड्यूस हुए नहीं। बट एक्सपेंस कोई मतलब बहुत आप रिड्यूस नहीं कर सकते हो कोई चीज़ों के बारे में, बट यहाँ पे जो है वो है। बाकी एक्सपेंसेस तो हमने रोक सकते हैं, बट जो अदर एक्सपेंसेस है यू कैन ईजिली आप वहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं अगर आप सिस्टम बना रहे हो उस पर। ठीक है दोस्तों, अगर आगे बात करते हैं इस कंपनी के बारे में, तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि Tata motors कोई छोटा ब्रांड है नहीं, लगभग इनको 70 साल हुए Tata motors स्टार्ट करके। जो इन्होंने पहला स्टार्टिंग हुई थी वो Tata engineering and locomotive company Telco in 1945, ये अभी के 1945 से इनका बिजनेस है। उनका पहला कोलेब्रेशन था वो लगभग मर्सिडीज के था। आपको बताइए मर्सिडीज कितना बड़ा ब्रांड है आज के ज़माने में भी। और अगर बात करेंगे इनका जो सबसे बड़ा पहला अचीवमेंट था वो लगभग 1955 में था, travelling 8000 miles without breakdown, ये सबसे बड़ा रिकॉर्ड उन्होंने बनाया था। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जे आर डी tata अपने ड्राइवर से मिल रहे थे, जो कि रैली हुआ था छोटा, उसके बाद उन्होंने उस पर पार्ट लिया और लगभग 8000 माइल्स चलने के बाद भी कोई भी गाड़ी इनकी ब्रेक डाउन नहीं हुई थी। सो ये भी एक अचीवमेंट थी। अगर बात करेंगे ये 45 कंट्रीज में ट्रक्स सप्लाई करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। और अगर बात करेंगे our first export truck with Sri Lanka, Sri Lanka में इन्होंने फर्स्ट एक्सपोर्ट किया था ट्रक का, देन साइलॉन में किया था 1961 में। सो ये थोड़े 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 करके अच्छे खासे ग्रोथ में चले गए थे। In 1965 Mercedes three pointed star gave away of a T with Tata Motors time of a collaboration. So यहाँ पे जो बिग कोलेब्रेशन था उनका मर्सिडीज के साथ, वहाँ पे मर्सिडीज में खुद यहाँ पे 3 पॉइंट का इनको एक लोगो दिया हुआ तो जो कि टी होता है, जो कि तीन चीज़ों में मिलता है। अगर इनके देखेंगे जो सब सब बड़ा सबसे बड़ा जो इनका विनिंग पॉइंट था वो लगभग 1986 में था, जब इन्होंने four zero four zero seven चार सौ सात व्हीकल जो कहते हैं हम, जो कि सबसे पहला low weight heavy vehicle commercial बनाया था, और आज भी वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे उनकी सेल्स होती है। Tata motors की सबसे ज़्यादा रेवेन्यू बिग जो बिजनेस व्हीकल्स होती है उनसे आती है। इनकी ज़्यादा से ज़्यादा ये कार्स बिकती नहीं है, बट वो बहुत अच्छी करे से, अच्छी तरीके से ला भी रहे, मतलब बिजनेसेस में ला भी रही है कार्स, कार्स और बाकी चीज़ों में वर्क कर रहे हैं। वो जो सबसे ज़्यादा पैसा आता है वो कमर्शियल व्हीकल से आता है। जो tata सुमो थी इनकी वो भी बहुत ज़्यादा चली और वो लगभग रखी गई थी। सुमंत मुलगोकर जो एमडी थे, former MD of Tata Motors उस जमाने के तब की थी। अभी सबसे बड़ी बात इनके लिए पॉजिटिव पॉइंट ये होता है कि इन्होंने इंडियन आर्मी तक को मतलब अपने व्हीकल सप्लाई कर रखे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर्स, बहुत सारे पिक्चर्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इंडियन आर्मी के पास भी tata के ही ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स होते हैं और Tata motors तो पहले से ही भाई पेट्रियोटिक है, तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा इंडियन आर्मी भी उनके फेवर में, या फिर इंडियन आर्मी सॉरी बोल रहा हूँ, इंडियन गवर्नमेंट भी उनके ज़्यादा फेवर में होती है। अभी इनका सबसे बड़ा और सबसे मतलब जो रतन tata का या फिर tata इंडस्ट्रीज़ का या फिर Tata motors का कह सकते हैं, सबसे बड़ा अचीवमेंट ये था कि इन्होंने लगभग लगभग अच्छी खासी फैमिली कार tata इंडिका इंडिया में लॉन्च करवाई थी, जो कि बहुत ज़्यादा उनका सेल्स स्टार्टिंग में चला था। अभी दोस्तों ये चीज़ तो हमें पता चल गई कि tata कोई छोटा ब्रांड है नहीं, बट कुछ चीज़ों की वजह से जैसे कि मार्केट में फेवरेबल ना होना। अभी कोई अगर कहता है कि भाई मैं Tata motors की गाड़ी लूँ या फिर स्विफ्ट की गाड़ी लूँ, तो more Indian peoples was go with the Swift, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फेवरेबल हो जाती है उनके लिए। मुझे यही लगता है, आप, आप, आप सभी को भी यही लगता होगा, कोई इंडिका की जगह भी इंडिका नहीं खरीदेगा, कोई बोलेगा चल भाई स्विफ्ट खरीद के लाते हैं, नया मॉडल आया अच्छा खासा। सो यहाँ पे ये चीज़ इनके फेवर में नहीं आती। अगर बात करेंगे सेकेंड थिंग, अगर इनके एक्सपेंसेस कंट्रोल्स में नहीं आ रहे। थर्ड थिंग, कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत है इसकी वजह से, क्योंकि एक्सपेंसेस कंट्रोल ना कर पाना, ईयर ऑन ईयर इनके जो सेल्स है वो स्लिप होते जा रहे हैं, ये सबसे बड़ी बुरी बात है। अभी बात करते हैं कंपनी की कुछ लॉस और ईपीएस के बारे में। सो ईपीएस जब भी स्लिप होता है, शेयर share price ज़रूर स्लिप होती है। मैंने बहुत बार लाइव एग्जांपल दे चुके हैं अपने स्टूडेंट्स को, या फिर बहुत बार अपने लोगों को बताया भी, व्यूअर्स को भी बताया कि भाई देखो ये दिक्कत हो गई तो इसकी वजह से शेयर की प्राइस इतनी ज़्यादा स्लिप हो गई। हमने 90% तक के करेक्शन देखे हुए कोई बहुत ज़्यादा शेयर्स में, और अभी भी वीडियो पड़ी होंगी मेरे चैनल पर। अगर बात करते हैं कंपनी के बाकी चीज़ों के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हैं share holder, share holder of the company, ये लगभग वही है कि भाई प्रॉफिट जितना लॉस होना था हो गया। अभी इसके आगे क्या है, अभी लगभग इनका जो ईपीएस है वो लगभग 20 के माइनस है, 11 के माइनस पे, मतलब जो पिछले साल का लॉस था उससे इस साल में थोड़ा रिकवरी ज़रूर है, बट ये consolidated net profit, profit and loss statement है। अगर स्टैंडअलोन में जाएंगे तो इनका पिछले साल से भी ज़्यादा इस साल में लॉस होते हुए दिखाई दिया गया है। अगर बात करेंगे और चीज़ों के बारे में, सो स्टिल they are, मुझे लगता है कि they are in recovering, but कितना कर सकते हैं वो, वो तो भगवान ही जाने। अभी सबसे बड़ा नियम ये बन जाता है कि इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है या फिर नहीं करना। सबसे बड़ा क्वेश्चन है, मिलियन डॉलर क्वेश्चन है, बिल्कुल नहीं करना भाई। कितनी भी बड़ी रैली कर दे, अगर हज़ार तक भी जा रहा है स्टिल नहीं करना। अभी इसके सबसे बड़ा रीजन बता दूं, मुझे आपके बारे में तो नहीं पता, बट मेरे बारे में ये है, जब तक कंपनी खुद कमाती नहीं तब तक मैं उसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकता हूँ।
भले ही वो कुछ भी कर जाए भाई, वो कुछ भी कर सकती है company, I don't know, but जब तक उनके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में उनका बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं दिखाई देता, मुझे अच्छा खासा ग्रो ईयर ऑन ईयर नहीं दिखाई देता, तब तक मैं उस कंपनी में इन्वेस्टमेंट्स नहीं करता हूँ। हर बार पैसा गेन करने की नहीं होती है, कोई चीज़ सेटिस्फैक्शन के लिए होती है और मैं सेटिस्फैक्शन के लिए मार्केट में काम करता हूँ। सेटिस्फैक्शन में बहुत बड़ा पैसा है, ठीक है। अगर आपको पास खाली थोड़ा दिमाग होगा ना, बहुत बड़ा पैसा किसी भी कंपनी से कमा सकते हो आप। मुझे लगता है कि मैंने बहुत कुछ चीज़ें समझा दी आपको। इस कंपनी में निवेश ना करें इसकी भी एक सलाह देता हूँ। बहुत सारी कंपनी मैंने मल्टीबैगर शेयर्स मैंने telegram channel पे डाल चुके हैं, वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। बट इनके बाकी चीज़ें भी इतनी अच्छी नहीं है भाई कि शेयर, शेयर प्राइजेस भी स्लिप हो रही है, ऑल टाइम हाई तो अभी रहा नहीं। सो मुझे लगता है कि हम इनमें से अगर दूर रहे जितना उतना ही सही है। बहुत सारे शेयर्स पड़े हुए मार्केट में। अभी कहेंगे भाई इतना बड़ा ब्रांड, इतना बड़ा ब्रांड बोल रहे हो, फिर क्या हो गया। येस बैंक नाम सुना है, बहुत बड़ा ब्रांड था, I know share price is like a penny share now, वो पेनी शेयर बन चुके हैं। वोडाफोन आइडिया नाम सुना है, वो भी share price स्लिप होने में टाइम नहीं लगता, ठीक है। यहाँ पे ब्रांड होने से कुछ नहीं, लोगों के जो इमोशंस है स्टॉक मार्केट के लिए वो देखो। अभी इसके शेयर की प्राइस देखो कितने दिनों में कितने वो नीचे आते हैं, क्योंकि जो लोग हैं वो यहाँ पे ठहरने वाले नहीं है। वो यहाँ पे नहीं देखेंगे कि अरे आप जब कंपनी गाड़ी खरीदने जाते तब ये, ये थोड़ी ना सोचते यार इसका share price ज़्यादा है, इसके लिए मैं वो गाड़ी ले लूँ। आप तो कंफर्टेबल गाड़ी लेते हैं ना। सो यहाँ पे मार्केट में भी वही है, जब तक कंफर्टेबल न्यूज़ नहीं आती तब तक लोग रखते हैं, अगर ख़राब न्यूज़ आई बेच दो, ख़त्म कर दो, समझे। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ यार do like most share subscribe जो करना है कर देना, बस यार हो जाना चाहिए। और अभी आज के लिए इतना हो, इतना ही, मिलता हूँ कल के लिए, तब तक के लिए पीस आउट।